Join our Telegram channel for free winning teams, free giveaways, exciting offers and last moment updates. Telegram channel joining link is in description box.
नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वेस्ट इंडीज़ और श्रीलंका के बीच में होने वाले इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच के बारे में। देखो आज के इस वाले वीडियो को भी हम एकदम शॉर्ट एंड स्वीट रखेंगे, क्योंकि जहां तक मेरे को लगता है ना, ये वाला वीडियो आपको मिलेगा पाँच से साढ़े पाँच बजे के बीच में यूट्यूब पर, है ना। और उससे के बाद एक डेढ़ घंटे में तो मैच का टॉस हो जाएगा। तो उस वीडियो को अपन सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करेंगे और जो अपनी फाइनल अपडेट होंगी वो आपको टेलीग्राम पर मैं शेयर कर दूंगा। सबसे पहले तो देखो दोस्तों इस मैच के टाइमिंग की बात करें तो यार ये वाला जो मैच है ये इवनिंग में खेला जाएगा, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। बात करें अगर मैदान की तो यार ये वाला जो मैच है ये खेला जाएगा शेख ज़ैद स्टेडियम अबू धाबी के अंदर। अब अबू धाबी के मैदान की क्या खास बात है ये आपको अब तक तो पता लग जानी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे मैच इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन के भी इस मैदान में खेले जा चुके हैं, ठीक है। इसके बारे में आगे हम और बात कर लेंगे मैदान के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर मैं बात करूँ सरफेस के बारे में तो देखो कई बार क्या होता है कि दुबई वाले मैदान में मैंने आपको बोला कि वहाँ पर बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, लेकिन यहाँ पर बॉलर्स को तो मिलेगा ही मिलेगा, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। यहाँ पर पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा स्पिनर्स की तुलना में। ध्यान रखो पेसर्स को स्पिनर्स की तुलना में ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। तो अगर आपके मन में थोड़ा ये डाउट आए ना कहीं पर कि यार इसको रखूँ या इसको रखूँ, तो जो पेसर हो उसे रख लेना, स्पिनर उसको ड्रॉप कर देना। और बात करूँ इवनिंग का मैच है तो ड्यू एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है और इसका तो आपको पता ही है। खैर बात करें दोस्तों अगर हम इस वीडियो में तो यार आगे इस वीडियो में देखो मैं आपको Pitch Report बताऊंगा, टीम रिकॉर्ड बताऊंगा, टीम न्यूज़ बताऊंगा, ठीक है, प्लेयर रिकॉर्ड्स की बात करेंगे और आगे इसी वीडियो में मैं आपको अपने इस मैच से रिलेटेड कुछ डेमो टीम भी बना के दिखाऊंगा। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि फाइनल टीम मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड नहीं करवा सकता, क्योंकि अभी तक मैच का टॉस नहीं हुआ है और जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास फाइनल अपडेट आती रहती है और उन्हीं अपडेट की वजह से अपनी टीम में चेंजेस हो सकते हैं। तो जो भी चेंजेस होंगे वो सारे करके अपनी जो फाइनल टीम है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल Fantasy Support पर, जिसकी जो फ्री ज्वाइनिंग लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखी है। हमारे साथ दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी टू लाख फिफ्टीन थाउजेंड, दो लाख पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा लोग हमसे जुड़े हुए हैं और डेली हमारी टीम्स का फ्री में फ़ायदा उठा के अच्छी खासी विनिंग टेलीग्राम चैनल पर कर रहे हैं। अगर आपको विनिंग प्रूफ चाहिए, विनिंग स्क्रीनशॉट चाहिए तो वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, आप एक बार जाके चेक कर सकते हो। बाकी आपके जीतने के लिए, आपको फाइनल अपडेट के लिए, फाइनल टीम के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो फटाफट से आगे टेलीग्राम चैनल से आप जरूर से ज्वाइन हो जाना। बात करें दोस्तों सबसे पहले अगर हम Pitch Report के बारे में, तो यार पिच का तो मैंने आपको बता दिया कि बॉलर्स को बैट्समैन से ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा और इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन क्यों मिलेगा, देखो एक तो वैसे पिच की वजह से मिलेगा, ऊपर से ये जो अबू धाबी का मैदान है ना ये काफ़ी बड़ा मैदान है, काफ़ी बड़ी इसकी बाउंड्रीज हैं, तो यहाँ पर बड़े शॉट लगा पाना उतना मुश्किल, उतना आसान नहीं हो पाता। और बड़े शॉट लगाने के चक्कर में क्या होता है कि लोग कई बार कैच आउट हो जाते हैं, बाउंड्री के, बाउंड्री के ऊपर कैच पकड़ लिया जाता है, इसकी वजह से विकेट यहाँ पर थोड़े ज़्यादा गिरते हैं। इसलिए मैंने बोला कि ओवरऑल बॉलर्स को यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, ठीक है। अगर एवरेज स्कोर की मैं बात करूँ तो इस मैदान में ज़्यादा बड़ा स्कोर आपको देखने को भी नहीं मिलेगा, 135, 145। अगर पहले ऐसे मान लो कि श्रीलंका बैटिंग करती है तो ये वाला स्कोर देखने को मिलेगा, अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग करती है तो फिर ये वाला स्कोर थोड़ा ज़्यादा भी देखने को मिल सकता है। ध्यान रखें वैसे करंट फॉर्म को अगर देखूं तो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से इससे ज़्यादा स्कोर नहीं बनना चाहिए, लेकिन वेस्ट इंडीज़ में पावर हिटर भरे पड़े हैं, अगर वो मारने पे आए तो इसी 145 को वो 170।
भी पहुंचा सकते हैं, ध्यान रखना। बस अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं सारे के सारे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस मैदान में सुपर ट्वेल्व वाले फेस में नाइन मैच ऑलरेडी खेले जा चुके हैं और उन नाइन मैच में से सेवन टाइम्स उस टीम ने विन किया है जिसने पहले बॉलिंग की है। इसलिए मैं बोल रहा था पहले बॉलिंग करना जरूरी है। वो तो nine out of nine match हो जाते हैं यहाँ पर बॉलिंग करते हुए जीतते, लेकिन हुआ क्या था कि जो दो मैच हारे हैं वो नामीबिया ने हारे हैं, ठीक है। नामीबिया के अगेंस्ट एक बार अफगानिस्तान जीता, एक बार पाकिस्तान जीता पहले बैटिंग करते हुए। तो इसको अगर हम काउंट नहीं भी करें तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि नामीबिया उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है कि वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान को झेल सके। बाकी seven out of seven result है ही है, इसीलिए मैं बोल रहा था ड्यू एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल इस मैच में इस मैच में प्ले करने वाली है। और अच्छा, इस स्लाइड को छोड़ दो, वीडियो अगर लाइक करे तो लाइक कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों अगर हम इन दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड और रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में, तो सबसे पहले बात करते हैं देखो वेस्ट इंडीज़ की। वेस्ट इंडीज़ ने इस सीजन में टोटल तीन मैच अब तक खेली हैं, जिनमें से मात्र एक मैच जीता है और ये कंडीशन लेके ये पॉइंट टेबल में फिफ्थ पोजीशन पर बैठे हैं, ठीक है। इनके बारे में और आगे बात करेंगे कि इनकी कंडीशन और कैसे हो सकती है। बाकी बात करूँ यार अगर मैं श्रीलंका की टीम के बारे में, तो श्रीलंका ने फोर मैच खेले हैं इस सीजन में, इनमें से एक मैच इन्होंने जीता है और ये बैठे हैं फोर्थ पोजीशन पर पॉइंट टेबल में और इनके क्वालिफाई होने के चांसेस जो हैं वो खत्म हो चुके हैं, ठीक है। अब चाहे ये वाला मैच वो जीते चाहे हारे, सेमीफाइनल श्रीलंका को खेलने को नहीं मिलेगा चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो ये कंडीशन है श्रीलंका की। एक बार वेस्ट इंडीज़ की बात करते हैं तो इस गेम में अगर ये वाला मैच वेस्ट इंडीज़ जीत जाती है तो उनके सेमीफाइनल में जाने के चांसेस थोड़े बहुत बढ़ेंगे, लेकिन वो सिर्फ ऑन पेपर है। अगर प्रैक्टिकली अपन देखें तो मेरे को नहीं लगता कि वेस्ट इंडीज़ भी सेमीफाइनल खेलेगी, चाहे इस मैच में जीते चाहे हारे। मेरे को नहीं लगता कि वेस्ट इंडीज़ के भी सेमीफाइनल में जाने के चांसेस होंगे। वो कैसे मैं बोल रहा हूँ वो आप जब पॉइंट्स टेबल जाके देखोगे ना तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। भाई इंग्लैंड ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है इनके ग्रुप की तरफ से, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका में से कोई एक क्वालिफाई करेगा ना, मेरे को नहीं लगता कि वेस्ट इंडीज़ करेगा। उन दोनों की कंडीशन इससे काफ़ी ज़्यादा बेटर है अभी के टाइम पे। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ हेड टू हेड की, तो यार इन दोनों टीम्स के बीच में मार्च 2021 में, यानी कि कुछ महीनों पहले हेड टू हेड के मैच खेले गए थे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, वेस्ट इंडीज़ के अंदर खेले गए थे, तीन मैच की ये सीरीज खेली गई थी। उन दोस्तों तीन मैच में से दो मैच जो है वेस्ट इंडीज़ ने जीत लिए थे, अपनी होम कंडीशन का पूरे तरीके से फ़ायदा उठाया था। लेकिन वेस्ट इंडीज़ उतनी पावरफुल टीम नहीं रही है रिसेंटली जितनी आप सोचते हो, क्योंकि अगर आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के भी रिकॉर्ड देखोगे इन दोनों टीम्स के बीच के, तो सेवन टाइम्स इन दोनों टीम्स का आमने सामना हुआ है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, जिनमें से फाइव टाइम्स जो है श्रीलंका ने विन किया है। बात करें दोस्तों अगर हम टीम न्यूज़ के बारे में, तो यार सबसे पहले तो ये बात सुनो कि पिछला मैच जब क्योरन पोलार्ड खेल रहे थे तो उनको थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी निगल की वजह से। अब बात यह है कि ट्रेनिंग करते हुए ये देखे गए हैं और वेस्ट इंडीज़ का जो पिछला मैच था उसको काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है, आपको भी पता है बहुत टाइम हो चुका है वेस्ट इंडीज़ ने जब पिछला मैच खेला था, तो अब तक वो ठीक हो चुके हैं। मतलब उनसे पूछा भी गया था कि कैसे हो, तो उन्होंने बोला था कि प्रीटी ओके, ये उनके मुँह से निकले हुए शब्द थे, मतलब कि ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है, खेल लेंगे, ठीक है। उसके अलावा मैं आपको बताऊँ तो श्रीलंका की बॉलिंग की अगर मैं बात करूँ तो यार श्रीलंका की स्पिन बॉलिंग जो है ना वो काफ़ी सही रही है। महेश ठिकशाना ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है, वानिंदु हसरंगा ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है, लेकिन उनके जो पेसर हैं, जो फास्ट बॉलर हैं, उन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की है। लाहिरू कुमारा ने अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की है, दुष्मांथा चमीरा ने उतनी अच्छी परफॉर्मेंस इस टूर्नामेंट में नहीं की है और उसकी वजह से श्रीलंका के जो पेसर्स हैं वो अब तक जितनी भी टीम खेल रही हैं उनमें से सबसे ख़राब है। ओनली टीम जिसके जो पेसर हैं उन्होंने नौ से ज़्यादा की इकोनॉमी रेट के साथ अपने ओवर में जो है रन दिए हैं। उसके बाद दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं तो श्रीलंका अब स्पिन अगर अच्छा करा रही है तो यार अकेला धनंजय को इस मैच में खिला सकती है। साथ ही साथ एक रीज़न ये भी है कि अकेला धनंजय का जो रिकॉर्ड है वो वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट काफ़ी सही है। वेस्ट इंडीज़ के लेफ्ट हैंडर्स जो है ना, क्यों और वेस्ट इंडीज़ के टॉप ऑर्डर में भरे पड़े हैं लेफ्ट, आपको पता होना चाहिए, लेफ्ट हैंडर्स को इन्होंने काफ़ी ज़्यादा परेशान किया। लेफ्ट के सामने अकेला धनंजय की बॉलिंग बहुत जचती है। अगर आप मार्च में देखो, मैंने आपको बताया मार्च दो हज़ार इक्कीस में इन दोनों टीम्स के बीच में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के मैच खेले गए थे, उसी का अगर आप जाके देखोगे तो अकेला धनंजय ने हैट्रिक पिक की थी, हैट्रिक ली थी वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट। उन्होंने तीन, तीन बल्लेबाजों को डिसमिस किया, हैट्रिक मिली और तीनों लेफ्ट हैंडर थे, लेंडल सिमंस, क्रिस गेल और निकोलस पूरन, तीनों को बारी बारी से डिसमिस किया था। अच्छा दोस्तों, इस वीडियो की सारी इन्फॉर्मेशन का आप यूज़ कर सकते हो माई इलेवन सर्कल पर अपनी टीम बनाने के लिए। माई इलेवन सर्कल की दोस्तों जो डाउनलोड लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखी है। उस लिंक से जब आप माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड करोगे तो आपको मिलेगा पंद्रह सौ रुपये तक का साइन अप बोनस। साथ ही साथ जब आप वहाँ पर अपना फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करोगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश, जिसका भी आप यूज़ कर सकते हो अपने कॉन्टेस्ट वगैरह ज्वाइन करने में। दोस्तों आपके साथ वहाँ पर प्ले विद चैंपियंस के भी कॉन्टेस्ट चलते रहते हैं, जिसमें आपकी एंट्री फीस जो है मात्र दस रुपये रहती है, लेकिन अगर आप जीत जाते हो तो आपको बीस से लेकर पचास रुपये, दो गुना से लेकर पाँच गुना तक प्राइस वापस दिया जाता है। दोस्तों माई इलेवन सर्कल की जो डाउनलोड लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखी है, उस लिंक से आप माई इलेवन सर्कल को एकदम आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों टीम न्यूज़ में ही यार अगर हम आगे बढ़े तो देखो धनंजय की ही एक बात मैं आपको और बता देता हूँ कि धनंजय ने, मैंने आपको बताया कि लेफ्टी को परेशान करते हैं, और एविन लुइस की अगर मैं परेशानी की बात करूँ तो पंद्रह बॉल जो एविन लुइस ने अकेला धनंजय की खेली हैं उसमें बनाए हैं बीस रन, तो मतलब वो तो ज़्यादा नहीं है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के हिसाब से। और साथ ही साथ अपना जो विकेट है वो दो बार अकेला धनंजय को गंवा भी चुके हैं। तो ध्यान रखना अगर अकेला धनंजय आज के इस मैच में आपको खेलते हुए दिख जाते हैं, साथ ही साथ श्रीलंका अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करती है, अब ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखो अगर आपने छोटी छोटी बातें नोटिस की होगी तो आपको ये बात पता होगी कि सेकंड इनिंग में ड्यू आ जाएगी, तो अकेला धनंजय की जो बॉलिंग है वो थोड़ी सी इफेक्ट हो जाएगी। अगर श्रीलंका पहले फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कर लेती है तो फिर डेडली साबित हो सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। वानिंदु हसरंगा की अगर मैं बात करूँ तो वानिंदु हसरंगा ने क्योरन पोलार्ड को परेशान किया, ठीक है। क्योरन पोलार्ड ने सेवनटीन बॉल्स में नाइनटीन रन बनाए हैं वानिंदु हसरंगा के आगे, और दो बार अपना, सॉरी एक बार अपना विकेट भी वानिंदु हसरंगा को गंवा चुके हैं। तो ध्यान रखना क्योरन पोलार्ड की भी जो परफॉर्मेंस है उतनी खास नहीं आई है। उसके अलावा वानिंदु हसरंगा की जो परफॉर्मेंस है यार इस टूर्नामेंट में बहुत गजब की रही है। वानिंदु हसरंगा अभी तक इस टूर्नामेंट के हाईएस्ट विकेट टेकर हैं, ये तो रिकॉर्ड है, चौदह विकेट वो ऑलरेडी ले चुके हैं। साथ ही साथ मैं आपको बताऊं जो श्रीलंका के अगेंस्ट इन श्रीलंका और वेस्ट इंडीज की जो सीरीज हुई थी अभी मार्च में, उसमें भी हाईएस्ट विकेट टेकर ये थे। इन्होंने तीन मैच में आठ विकेट अपनी टीम के नाम किए थे और इकोनॉमी रेट काफ़ी ज़्यादा हद से अच्छी रहती थी, थ्री पॉइंट फाइव जीरो की economy rate T twenty international में, मतलब काफ़ी ज़्यादा गजब की इकोनॉमी रेट। बात करूँ दोस्तों अगर मैं अपने टीम न्यूज़ में ही आगे तो यार विद ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर यानी कि ये डीजे ब्रावो का एक शानदार रिकॉर्ड है श्रीलंका की टीम के अगेंस्ट, इन्होंने ही तो सबसे ज़्यादा रन मारे हैं और इन्होंने ही सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, डीजे ब्रावो को बहुत सारे लोग अपनी टीम में पिक नहीं करने वाले हैं इस मैच में, इसीलिए डीजे ब्रावो आपके लिए ग्रैंड लीग के ट्रंप कार्ड इस मैच के साबित हो सकते हैं, ठीक है। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि इनका जो रिकॉर्ड है श्रीलंका की टीम के अगेंस्ट वो बैटिंग के साथ भी अच्छा है और बॉलिंग के साथ भी अच्छा है, ठीक है। जेसन होल्डर की अगर मैं बात करूँ तो आपको पता है कि पिछले मैच में इन्हें खिलाया गया था, पहले तो ये वर्ल्ड कप की स्क्वाड में भी नहीं थे, लेकिन जब ओबेड कोई इंजर्ड हो गए, टूर्नामेंट से बाहर हो गए, तो फिर जेसन होल्डर को इंक्लूड किया गया, पिछले मैच में खेलें और अच्छी परफॉर्मेंस एक तरीके से ये ही थे जिन्होंने मैच जीता था, ऐसा कह सकता हूँ। बॉलिंग के साथ अच्छी परफॉर्मेंस थी, बैटिंग के साथ अच्छी परफॉर्मेंस थी। बात करूँ दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट अपने क्रिस गेल की, तो यार ये वाली स्टेट तो शायद मैंने आपको पहले भी बता रखी है कि 2021 में इनका सिर्फ एक बार 50 से ऊपर का स्कोर आया है और इन्होंने जो है 20 के नीचे काफ़ी ज़्यादा बार ये आउट हुए हैं। 20 के ऊपर 20 इनिंग जो इन्होंने खेली है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की, उनमें से 15 बार ये जो है 20 के नीचे आउट हुए हैं और इस बार भी इस वर्ल्ड कप के सीजन में भी इन्होंने कोई खास परफॉर्मेंस अपनी टीम को करके नहीं दी है, ध्यान रखना। तो दोस्तों ये तो बात हो गई है सारी अपनी टीम न्यूज़ के बारे में, रिकॉर्ड के बारे में। अब एक काम करते हैं, देखो प्लेइंग इलेवन मैं आपको अलग से बताऊंगा, इससे अच्छा है मैं आपको अपनी टीम बना के दिखा देता हूँ, तभी आपको मैं प्लेइंग इलेवन भी बता दूंगा और डिफरेंट कॉम्बिनेशन भी मैं आपको तभी बना के दिखा देता हूँ। दोस्तों बात कर लेते हैं देखो यार हम अपनी टीम के बारे में। तो आगे इस वीडियो में मैं आपको अपनी टीम तो बना के दिखा दूंगा, डिफरेंट कॉम्बिनेशन भी बना के दिखा दूंगा और हमेशा की तरह मैं आपको अपने ट्रम्प Players के बारे में भी बता दूंगा जो कि आपको अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में जीतने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। लेकिन जैसा कि मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, आगे इस वीडियो में मैं आपको जितने भी टीम बना के दिखाऊंगा वो सिर्फ और सिर्फ डेमो टीम रहेंगी, वो फाइनल टीम नहीं रहेंगी, क्योंकि अभी तक इस मैच का टॉस नहीं हुआ है और जब तक टॉस नहीं होता था तब तक अपने पास फाइनल Pitch Report नहीं आती, फाइनल प्लेइंग इलेवन नहीं आती और नहीं कोई फाइनल अपडेट जो आनी होती है वो भी नहीं आती। अब देखो दोस्तों जब तक टॉस नहीं हो जाता ना तब तक अपने पास फाइनल अपडेट आती रहती है, धीरे धीरे टीम की तरफ से न्यूज़ आती रहती है और उन्हीं न्यूज़ की वजह से, उन्हीं अपडेट की वजह से अपनी टीम में भी बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। और दोस्तों अपनी टीम में यार जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट होंगे, वो सारे करके अपनी जो फाइनल टीम है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Fantasy Support पर, जिसकी जो लिंक है फ्री ज्वाइनिंग लिंक, वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखी है। हमारे साथ आप जाके देखोगे तो ऑलरेडी दो लाख सोलह हज़ार से भी ज़्यादा लोग हमसे जुड़े हुए हैं और डेली हमारी टीम्स का फ्री में फायदा उठा के अच्छी खासी विनिंग यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। आपको विनिंग के स्क्रीनशॉट चाहिए वो यहाँ पर मिल जाएंगे, विनिंग के प्रूफ चाहिए वो यहाँ पर मिल जाएंगे। आज का ये जो दोपहर वाला मैच था ना ऑस्ट्रेलिया बांग्लादेश वाला, वो भी आप जाके चाहे एक बार चेक कर सकते हो, उसमें भी वन साइड क्लीन स्वीप चल रही है। अभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उसमें वन साइड क्लीन स्वीप चल रही है, आप जाके चेक कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, आपको अगर फाइनल टीम चाहिए, फाइनल अपडेट चाहिए तो आपका हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो को खत्म होते ही सबसे पहला काम आपका यही करना है कि नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल से आपको जरूर से जुड़ जाना है। बात करें दोस्तों अगर हम अपनी टीम के बारे में, तो यार देखो विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास कुशल पेरेरा का ऑप्शन है और निकोलस पूरन का ऑप्शन है। अब आप किन्हें अपनी टीम में रखना चाहोगे? अब मैं वापस बोल रहा हूँ, ये चीज़ डिपेंड करती है टॉस के ऊपर, ठीक है। अगर वेस्ट इंडीज़ मान लो कि पहले बैटिंग करती है तो निकोलस पूरन आपकी टीम के लिए अच्छे पिक हैं और कुशल पेरेरा एक नॉर्मल पिक है। अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है तो कुशल पेरेरा आपकी टीम के लिए ठीक पिक हो जाते हैं वैसे देखा जाए तो, है ना। बाकी अपने अगर सेफ आपको जाना है तो फिर कुशल पेरेरा है। हालांकि रिसेंट परफॉर्मेंस इनकी अच्छी नहीं आ रही है और निकोलस पूरन ने पिछले मैच में काफ़ी अच्छी पारी खेली थी, काफ़ी अग्रेसिव पारी खेली थी। तो अगर आपको देखो ग्रैंड लीग की टीम के लिए तो निकोलस पूरन है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। और यहाँ पर भी आप जिसे रखना चाहो रख लो यार, देखो कुशल पेरेरा को रख लेते हैं सेफ पिक की तरह, ठीक है। बाकी मैंने आपको जैसे बताया ये तो सिर्फ एक डेमो टीम है, फाइनल टीम तो आपको टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड करवाई जाएगी टॉस के बाद।
बात करें बैटिंग सेक्शन की, बैटिंग सेक्शन में चरित असलंका का ऑप्शन है, एविन लुइस का है, भानुका राजपक्षा का है, अविष्का फर्नांडो का है, नीचे क्रिस गेल का है, शिमरन हेटमेयर भी हो सकता है आपको खेलते हुए दिख जाए, सिमंस तो बाहर हो ही चुके हैं और पथुम निशांका का है जो नीचे ही नीचे बैठे हैं, ठीक है। अब बात यह है कि पथुम निशांका पिछले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस शायद नहीं कर पाए थे, लेकिन इस मैच में भी नहीं कर पाएंगे, इसकी कोई वो नहीं है। बाकी यार दोस्तों अगर मैं बात करूँ अपनी टीम के बारे में तो देखो चरित असलंका को तो मैं अपनी टीम में जरूर रखूंगा, ये बंदा तो अग्रेसिव है श्रीलंका की तरफ से, नंबर तीन पर बैटिंग करता है और अच्छी बैटिंग करने का जो है इसमें योग्यता है। उसके बाद एविन लुइस की अगर मैं बात करूँ तो देखो अपने को सेफ जाना है तो एविन लुइस को रख सकते हो। बाकी मैंने आपको बताया कि अगर अकेला धनंजय खेलते हैं, ये बात मैंने आपको दो तीन बार बोल चुका हूँ अब तक, अगर अकेला धनंजय खेलते हैं तो फिर खतरा है, सेफ जाना वो रख सकते हो, ग्रैंड लीग की टीम में ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। भानुका राजपक्षा आज के इस मैच में अच्छी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं, ध्यान रखना, ये भी आपके लिए ट्रम्प कार्ड का काम कर सकते हैं। काम करता हूँ मैं तो रख रहा हूँ यार, डेमो टीम ही तो है, ठीक है। फिर फर्नांडो गेल सबको ड्रॉप कर रहा हूँ, सिमंस वगैरह, निशांका को अगर आप अपनी टीम में चाहो तो जरूर रख सकते हो, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं, आंद्रे रसल ड्रॉप कर रहा हूँ, उसके नीचे वन इंटू हसरंगा को मैं अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ, ठीक है। आंद्रे रसल को अगर आप चाहो तो अपनी टीम में जरूर रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये है कि बैटिंग कुछ ज़्यादा ही डाउन the order है और बॉलिंग की अगर मैं बात करूँ तो मिलेगी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। वो डिपेंड करता है कि कितने बॉलर्स ये लोग खिलाते हैं, किस किस को बॉलिंग मिलती है, उसके बारे में भी चिंता मत करो, आपको इन्फॉर्म करूँगा मैं, चिंता मत करो, वो सारी अपडेट मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर दूंगा टॉस के बाद, ठीक है। उसके नीचे अगर आप देखोगे तो जसुन सनाका का ऑप्शन है जो कि रेगुलर तरीके से उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं, तो इनको भी अपनी टीम में रखने का सवाल नहीं है, मैं रखूंगा। फिर देखो मैं आपको वापस बोल रहा हूँ, अगर आप चाहो तो आंद्रे रसल को अपनी टीम में ट्राई कर लो, या फिर थोड़ा रिस्की जाना हो तो ड्वेन ब्रावो, डीजे ब्रावो को अपनी टीम में ट्राई कर लो, जो भी आपको करना हो कर लो, ठीक है। इन दोनों में से किसी एक को आपको अपनी टीम में रखना है। जेसन होल्डर को मैं अपनी टीम में रखूंगा और रोस्टन चेस को भी मैं अपनी टीम में रखूंगा। ये दोनों मेरी टीम में रहेंगे, इन दोनों में मेरे को कोई भी डाउट नहीं है। इन ऊपर के दोनों में चेक कर लो आप, तो आंद्रे रसल या डीजे ब्रावो, जिसको भी आप अपनी टीम में रखना चाहो दोनों में welcome है, ठीक है। एक काम करते हैं, किसी को भी अपनी टीम में रख लेते हैं एक बार के लिए। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं तो दुष्मंथा चमीरा का ऑप्शन है और नीचे से फिर आप किसे अपनी टीम में रखोगे, रखने लायक तो यार फिर रवि रामपॉल भी हैं, एक अच्छे हैं। उसके अलावा रखने लायक महीश तीक्षणा है, अकेल हुसैना, ठीक है। और अगर अकेला धनंजय खेलते हैं तो वन हंड्रेड परसेंट अकेला धनंजय मेरी टीम में रहेंगे, ठीक है। ये मैं आपको वीडियो में ही बोल रहा हूँ। उसके नीचे एक बार इन दोनों में अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो ये कन्फ्यूजन आपके टॉस के टाइम पे जो है मिट जानी चाहिए वैसे तो, क्योंकि ड्यू फैक्टर अच्छे से काम आएगा। अगर सेफ जाना हो तो महीश तीक्षणा आपके लिए ऑप्शन है, ठीक है। एक बार के लिए एक काम करते हैं, इनको मैं अपनी टीम में रख लेता हूँ, क्योंकि मैंने बोला है कि पेसर्स को यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करेगा, इसलिए पेसर्स को ही एक बार के लिए मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। और एक स्पिनर किसको रखें, चलो रख लिया, ठीक है, इसको मैंने अपनी टीम में रख लिया। ये हो जाता है अपना combination number one, demo team है ये तो। बाकी जो मैंने आपको बताया वो, वो उससे आप अपना डिफरेंट कॉम्बिनेशन भी ट्राई कर सकते हो। बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यार ये जो आपको दिख रहे हैं ना, ये तीन, ये तीन ही रहेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस। ये तीनों ही अच्छे चॉइस हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। अगर रिस्की जाना चाहो, सॉरी अगर ज़्यादा सेफ जाना चाहो तो फिर चरित असलंका और एविन लुइस भी अच्छे हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा भी आपको रिस्की चलना है तो फिर ये तीनों आपके लिए अच्छी चॉइस है, ठीक है। एविन लुइस को भी ऐड कर लो चाहे से, ठीक है। तो ये हो जाता है। बाकी दोस्तों ये हो गई अपनी टीम, इसमें जो भी अपडेट होंगे वो आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।